कि आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं बच्चो एलेक्ट्रिक फिल्ड एन एलेक्ट्रिक चार्ज, नया सेसन स्टार्ट हो चुका है, धूम मचाना है, और नया सेसन के साथ कुछ नई चीजे भी, ब्रहमास्त्रा बैच आप सब के लिए लेकिया आएए, इसमें आपको कम्प् ये फाइल, जो भी लेक्चर्स की होगी, वो आपको टेलिग्राम चैनल पे मिल जाएए, उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, फिर डेली प्रेक्टिस प्रॉब्लम आपको इसी बैच के अंदर मिलेगा, और इन सब कोई कोर्स नहीं है, बिल्क चार्ज के हम बात करेंगे, आज बच्चों, इसकी जो बेसिक प्रॉपर्टी है, वो डिस्कस करेंगे, इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होता है, लेकिन मैं इसको स्टार्ट करने से पहले, कुछ चीजे जो हैं इसके अंदर, यानि कि इस फ़र्स चैप्टर में हम क्या-क्या प आपका है, इलेक्ट्रिक चार्ज और इलेक्ट्रिक फिल, तो इसमें जो पहला जो हम पार्ट पढ़ेंगे बच्चों, वो है एक्चलि में इलेक्ट्रिक चार्ज और इसकी प्रॉपर्टी, क्या पढ़ेंगे हम इसमें, इलेक्ट्रिक चार्ज and its property सबसे पहले तो हम इसको पढ़ेंगे इसके अंदर अब इसमें क्या-क्या होगा इसमें आपकी electric charge की definition होगी properties होगी जो इसके तीन properties है basic फिर charging of a body कि इसी body को हम charge कैसे कर सकते हैं इसी के अंदर वो भी हम पढ़ेंगे और फिर plus में कुछ numericals जो इसके अंदर numericals आएंगे जितने भी वो हम इसके अंदर discuss करेंगे अच्छा दूसरा इसके अंदर क्या है दूसरा जो इस chapter का division है वो है actually में coulomb slow यानि कि electric force जिसे आप बोलते हो दूसरा इसके अंदर हम पढ़ेंगे coulomb slow जिसे हम लोग electric force भी बोलते हैं electric force भी बोलते हैं अब इस coulomb slow में हम क्या क्या पढ़ेंगे बच्चो इसमें coulomb slow का एक तो vector form है वो हम discuss करेंगे होता क्या है देखेंगे उसके बाद हम इसमें numericals discuss करेंगे जो भी इस पे based numericals है वो हम पढ़ेंगे तीसरा जो यहाँ पे phase है तीसरा जो part है इस chapter का वो actually में बड़ा मज़ेदार है यहाँ से actually main आपका chapter start होता है यहाँ तो just basic है लेकिन जो जहाँ से आप apply करते हैं सारी knowledge को वो यहाँ से है यानि electric field से तो हम जो next जो तीसरा part होगा इसका वो electric field होगा electric field में क्या क्या है अच्छा electric field के साथ-साथ हमें आपे electric dipole भी पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे electric dipole भी हमें आपे पढ़ेंगे electric field के साथ-साथ और फिर उसके बाद electric field में देखो एक तो due to point charge electric field हम पढ़ेंगे due to point charge पढ़ेंगे एलेक्ट्रिक फिल्ड डू डाइपोल भी पढ़ेंगे एलेक्ट्रिक फील्ड डू डाइपोल पढ़ेंगे अब इसमें दो हैं एक्टॉरियल और एक्टॉरियल है एक्यूटोरियल और दूसरा इसके अंदर एक्सियल पोजिशन पे फिल्ड हम निकालेंगे तीसरा जो इसके अंदर है बच्चो वह है टॉर्क यानि टॉर्क एक्टिंग और डाइपोल पर जो टॉर्क लगता है उसको हम पढ़ेंगे और साथ-साथ हम यहां पर एक टॉपिक और डिसकस कर लेंगे हाला कि नेक्स्ट चेक्टर में आता है लेकिन इसी में कराओगा व्यूकि दाइपोल यहां पढ़ रहे हो डाइपॉल अप सैकेंड चेप्टर में पढ़ोगे पॉटेंशल और कैपासिटर में पढ़ोगे दाइपॉल तो यहां भी डाइपोल है तो इनर्जी स्टोर्ड या एनर्जी रिक्वायर्ड तो रोटेट दाइपोल तो एनर्जी स्टोर्ड इन दाइपोल अच्छा एनर्जी स्टोर का मतलब समझ में आई गया होगी potential energy की बात चल गी, potential energy stored in a dipole in electric field, तो beta यह तो हो गया, तीन पार्ट, चौत्था जो पार्ट है न, या पर फूर्थ जो पार्ट इसके अंदर है, जो फूर्थ लेवल होगा, इसी चेप्टर का, अपन जो डिसकस करने जा रहे हैं, वो है अच्छली में, gausses law और electric flux, यानि electric flux and gausses law, अब इसमें क्या क्या है, भाई इसमें सबसे पहले इस electric flux की basic definition हो जाएगी, gausses law का proof हो जाएगा, तेखेंगे, gausses law का proof करेंगे, और उसके बाद हम gausses law की तीन applications हैं, और जिसमें पहला है, इसमें electric field, due to infinite line charge है, एक तो यह, पहला ही हो गया, दूसरा जो इसके अंदर हम पढ़ेंगे, बच्चों, infinite line charge के अलाबा, दूसरा जो इसके अंदर, वो है, charged, charged thin sheet, एक तो यह हो गया, और तीसरा जो इसके अंदर हम पढ़ेंगे, वो है spherical shell, charged spherical shell, और हाँ, numericals हर एक में चलेगा, sacro-numericals है, और sacro-numericals हम डिसकस करेंगे, numericals हर टॉपिक में हैं, और काफी अच्छे-च्छे numericals है, पूरी anxiety के numericals कवर होंगे इसमें, पूरी anxiety के एक एक numericals इसके अंदर कवर किये जाएंगे, और इसके point, जो standard numericals हैं, एमसे की जो भी questions है, वो सब आपको इसी ब्रहमास्त्रा batch के अंदर कराये जाएगा, यानि कि इस first chapter के अंदर हम पढ़ेंगे, डिसकस करेंगे, और हर chapter पर भाई, sector numericals है, 100 से भी जादा numericals मिलेंगे आपको, यानि कि और obviously बात है, numericals का कोई end नहीं होता है, there is a millions of numericals on the, only just in these topics, आपको इनी topics पर कई लाखो numericals भी मिल सकते हैं, लेकिन जितना करो उत्रही कम होता है, यही होता है, इन्रॉलिज का भिंडार unlimited है, इन्पाइनाइट है, इसको जितना भी लपेटो उत्रही कम है, तो चलिए, आज हम जो start कर रहें, वो है electric charge and its property, तो let's do it, so electric charge हम start करने जा रहे हैं, इसकी properties और इस पर बेस कुछ दोचार सवाल, तो बच्चो सबसे पहले तो सवाल है कि electric charge होता क्या है, आप लोग ने पढ़ा होगा electric charge 10th class में पढ़ाते हैं, उससे पहले भी 8th class बिसाइद कहीं, जहाँ electricity का chapter था, वहाँ पढ़ा होगा, लेकिन आपने definition इसकी तब भी नहीं पढ़ी थी, बड़ आज आप definition भी पढ़ोगे, इसकी various properties भी पढ़ोगे, एक property आप लोग ने अल्रेडी पढ़ रखी है, तो कोई वो नहीं है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, तो electric charge है क्या, electric charge एक तरे से intrinsic property होती है, intrinsic property of, elementary particles of the body या matter आप करते होती होती है, एक तरह से intrinsic property है, intrinsic property है किसी body की, अभी बच्ची जो word दिख रहे हैं नहीं आप इंट्रिंसिक, इसका मतलब क्या है, इससे आप inherent भी बोल सकते हो, अब inherent का मतलब आनुवाचिक, मतलब पहले से ये किसी body के अंदर मौझूद रहती है, बाहर से इसे हम create नहीं कर सकते, ठीक हाँ, pair में हम इसको बिल्कुल create कर सकते हैं, लेकिन हम single, individually हम इसको create नहीं कर सकते हैं, तो electric charge एक intrinsic property है, elementary particle की, अब ये elementary particle क्या है, elementary particle में आप लोगों ने पढ़ा है, जैसे electron हो गया, electron है, proton है, neutron है, ये सारे के elementary particle है, electron, proton, neutron, elementary particle है, और इसके behind, ये तो बेटा atom के अंदर पाए जाते हैं, ये कहाँ पे पाए जाता है, atom के अंदर होता है, किदर? atom, हाँना, अब यहाँ पर इसके behind और भी elementary particles है, like quarks है, ठीक है, charms है, beauty है, ये भी बेटा elementary particle है, neon है, ये सब क्या elementary particle ही है, इनके behind ये भी elementary particle है, अब ये intrinsic का मतलब तो समझ आ गया आपको, मतलब भी पहले से ही body के अंदर रहती है, intrinsic का मतलब ही हो गया, क्या सब extrinsic भी कुछ होता है, जी हाँ, बिल्कुल होता है, extrinsic का मतलब क्या होता है, बाई extrinsic का मतलब होता है, कि हम बहार से, किसी body के अंदर कुछ मिलावट कर रहे हैं, यानि doping कर रहे हैं, ये extrinsic word, intrinsic word, frequently आप semi conductor में देखोगे, जब आप last में 14 chapter पढ़ोगे, तब उसके अंदर ये word generally आता है, या chemistry के first chapter solid में कहीं ने कहीं आप ये पढ़ोगे, extrinsic, intrinsic word का, मतलब क्या होता है, तो यानि कि intrinsic का simple simple meaning समझ लीजिए, कि ये पहले से ही किसी body के अंदर रहता है, मौजूद है, इसको हम बाहर से doping यानि नहीं मिला सकते, simple सी बात है, तो यानि कि यही electric charge की definition है, बेटा, इसकी definition उतनी ही tough है, जितना tough हम mass को या length को define करने में लगाते हैं, जितनी definition, mass और length की होती है tough, वैसी इसकी भी उतनी tough definition भी होती है, तो now, ये intrinsic property होगी, यानि elementary particle की, जो पहले सी body के अंदर मौझूद है, simple सी यह बात है, आप ही समझे लेना, कि intrinsic, जो electric charge है, एक तरह से intrinsic property है, elementary particle की, अब यह बता, electron और proton की बात कर रहे हैं, तो दो तरह के charge होते हैं, there are two types of charge, two types of charge कौन-कौन से हैं, एक तो होता है positive charge, एक होता है positive charge, और दूसरा होता है negative charge, यही दो charge exist करते हैं, बच्चों, इसके लावा और कोई charge exist नहीं करता, अभी charge पाए कहां जाते हैं सर, देखो, positive charge जो है न, वो proton पे होता है, कहां पे होता है, proton पे, और आपको पता है, proton कहां पे होता है, atom के nucleus में पाया जाता है, proton कहां होता है, atom के nucleus में, और negative charge यानि कि यह कहां पे होता है, यह होता है electron पर, कहां पर होता है, यह electron पर होता है, तो इसका मतलब क्या है, कि वाई proton और electron कोई charge नहीं है, क्या हो कह रहा हूँ है, proton, electron, कोई electric charge नहीं है, यह particles हैं, अगर negative या positive charge है तो वो सिरफ electron की वज़े से होता है ना कि proton की वज़े से proton कभी भी nucleus से बाहर नहीं आ सकता हम केवल electron को ही transfer कर सकते हैं जिस body पर electron कम हो जाते हैं वो actually में positive charge हो जाता है और जिस पर electron excess मातरा में आ जाता ही है यानि कि बढ़ जाते हैं electron excess मातरा में तो वो negative charge हो जाते हैं simple सी बात है तो electron की वज़े से कोई body negative या positive charge कहलाती है हाँ लेकिन positive charge का source generally proton पर होता है और इन दोनों पर जो charge की value होती है वो same होती है यानि electric charge का quantum होता है electric charge का quantum है यानि quantum of electric charge electric charge का quantum है बच्चो उसे हम बोलते है e e यहाँ पर electric charge का सबसे छोटा हिस्सा है e क्या है यहाँ पर e कोई electron या proton की नहीं बात कर रहा है e यहाँ पर charge on electron और proton है अगर मैं charge on electron की बात करता हूं बच्चो तो यह minus 1.6 into 10 की power minus 19 कुलोम होगा यानि this is the charge on the electron यह ध्यान रखना यह minus e e is a quantum of electric charge इससे छोटा कोई charge exist नहीं करता है पूरे ब्रमांड में पूरे universe में इससे छोटा कोई charge नहीं है बच्चो और हाँ दूसरा यहाँ पर जो है plus e that is 1.6 into 10 की power minus 19 कुलोम यह है charge on proton यह electron पे charge होता है यह proton पे इसका मतलब क्या है अगर मैं electron को अगर consider कर लोगी electron is a spherical shell sorry spherical electron is a sphere आप यह कह सकते हो electron अगर sphere है ठीक है तो इसके उपर negative charges इस तरीके से distribute में लेंगे और इस सारा charge का जो sum है न वो minus 1.6 into 10 की power minus 19 कुलोम है और अगर मैं proton को positive charge spare let कर लो तो इस पर जो charge distribute होगा बच्चो वो होगा 1.6 into 10 की power minus 19 कुलोम दोनों case में magnitude सेम होता है यानि charge on proton and charge on electron proton और electron पे जो charge का magnitude है बच्चो वो सेम रहता है वो magnitude change नहीं हो सकता हा लेकिन they are in opposite sign अब बच्चो इसका मतलब यह नहीं अगर माइनस में है तो यह less than 0 हो जाएका नो यह बस एक quantity है negative मतलब negative charge है बस इतना ही समझे लो यह कोई less than 0 नहीं होता है इतना ध्यान रखना चलिए यह तो हो गया यह आप एलेक्टिक चार्ज के बारे में अब इलेक्टिक चार्ज की यूनिट क्या होती है इलेक्टिक चार्ज की यूनिट क्या होती है इसको हम capital C से डिनॉट करते हैं मैं C O U L O N B यानि कुलाग यह इसकी यूनिट है ऐसा यूनिट क्या हो जाएगी यह अगर आप यह से डिनॉट कर रहा हूँ चार्ज को मैं किसे दिनॉट कर रहा हूं, small q let कर लो, capital q let कर लो, तो चार्ज को जिनली q या capital q से दिनॉट करते, small q या capital q से, और इसका dimensional formula क्या हो जाएगा, आपने पढ़ा होगा, सोची जाएगा, क्या होगा dimensional formula, ampere और second, ampere भी, ampere क्या है यहाँ पे, si system का एक हिस्सा है, आप लोगा ने unit देखियोगी, तो साथ fundamental unit में से, एक unit ampere भी है, और second भी है, तो यानि कि भाई, जो charge है, ना तो mass पे depend करता है, ना तो length पे depend करता है, हाँ, लेकिन ampere, और second पे depend करता है, time पे depend करता है, so it is zero dimension in mass, zero dimension in length, और ampere, और यानि current और time पर यह एक-एक dimension में पाया जाता है, यानि generally जो charge है, वो current और किस पे depend कर रहा है, time पे depend कर रहा है, तो इसलिए बोलता है rate of flow of electric charges called as the electric current, current electricity आएगा तब हम उसको discuss करेंगे, so यह है बच्छो electric charge के बारे में, इसके कुछ और भी बाते हैं, कुछ मीटी हैं, कुछ अपटी हैं, बहुत अच्छी अच्छी हैं, तो चलो, discuss करते हैं वो सब भी, तो देरों इसकी properties क्या है, अब हम जो बात करने जा रहे है, electric charge की property की बात करने जाने है, तो सबसे पहले तो हम बात कर रहे है, fundamental law of electrostatic, fundamental जो पहली property है, basically तीन property होती है, बच्छो चौथी property है, यह मैं इसको इसी के अंदर डाल दे रहा हूं, तो जिससे पहली properties के अंदर क्या है, properties of electric charge, पहली property बच्छो इसमें है, like charges, यह आप लोग ने पढ़ा होगा, like charges, repel, like में क्या क्या आता है, positive, positive और negative यह क्या करेंगे एक दूसरे को repel करेंगे, यह एक दूसरे को repel करेंगे, फेलिख लाया कि फ्रीपॉलिशन होगे यह दोनों में ऐंड अंलाइक चार्ज हैốn अएक पॉजीटीप एक नेगिटीव में क्या हो formulated फोजीटाつ नहीं कर बहुत सपास में आ जाते हैं, बिल्कुल क्लोज आ जाते हैं, unlike charges, तो वो एक दूसरे को क्या करते हैं, attract करते हैं, क्या करेंगे, attract करेंगे, so unlike charges attract each other, तो इसमें जैसे आप कह सकते हो, कि अगर दो यहाँ पर charges है, so they will attract each other, इसको ऐसे बना सकते हो, यह positive और यह negative, तो बच्चों यह तो है, पहला, पहली property, इसमें बोलते हैं, fundamental law of electrostatic, ओके, अब आपको एक बात यहाँ पर और मुझे बताने पड़े, हम पढ़ी क्या रहे हैं, fundamental law of electrostatic, हम पढ़ी क्या रहे हैं, हम लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं, electrostatic, मतलब आप जो भी कुछ कर रहे हो, पहले चेप्टर में और second चेप्टर में, electric charge and field, electric potential and capacity कुछ भी आप कर रहे हो, इन दोनों चेप्टरों में, आप यही समझे लोगी, charges are not in motion, they are at rest, और rest charge क्या produce कर रहे हैं, electric field produce कर रहे हैं, तो अभी हम charge को दोड़ा नहीं रहे हैं, अभी charge अपनी ही विराम अवस्था में हैं, रुका हुआ है, ठैरा हुआ है, rest में हैं, so they are not moving, so we are dealing the charges which are at rest, तो चलिए आगे start करते हैं, दूसरा जो लो है बच्चो, this is called additivity, इसका हम क्या बोलेंगे, additivity of electric charge, additivity of electric charge बोलेंगे, अब इसका मतलब क्या है यहां पर, additivity of electric charge मतलब कि चार्ज को हम simply add कर सकते हैं, जैसे आप गड़ित में maths को जोड़ते हो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 आदे हैं, सबको simply आप जोड़ देते हो, add कर देते हो, वैसे आप charges को simply add कर सकते हो, तो मतलब क्या है यहां पर, जो total charge है, क्या है, total charge, टेफिनेशन पर धिधियान देना, total charge inside, inside the system, या of the system निखने हो आपे, of the system is algebraic, algebraic, sum of all individual charges inside the system, system क्या लो, body क्या लो, बात देकी है, यानि किसी भी system के अंदर, सपोज मालो में तो कोई भी बाडी है, और इसमें Q1, Q2, Q3, Q4, ऐसे करके charges can distribute है, तो जो total charge होगा, यानि net charge आप इसाब बोल सकते हो, net charge होगा, इस body के अंदर, जितने भी charges है, इस body के अंदर, चाहे positive हो, चाहे negative हो, जितने भी इस body के अंदर charges है, उन charges को क्या करोगे, simply add कर दोगे, जैसे कि आज़ेकर Q1+, Q2+, Q3+, and dot dot dot, यानि इसे हम बोलते हैं, additivity of electric charge, additivity से ही समझ में आ रहे है, जोड़ना, यानि add करना, तो बच्चों simply, क्योंकि electric charge, एक scalar quantity है, yes, electric charge is a scalar quantity, और scalar number को आप simply add कर सकते हो, so electric charge कोई vector नहीं है, ये scalar quantity है, इसकी कोई direction नहीं होती है, ये ध्यान लगना, बस इसका magnitude होता है, वो negative और positive धोनों होता है, तो now, additivity of electric charge के हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्योंकि तो टोटल charge है system का, वो simply क्या है system के अंदर, जितने भी charges है, देखें, उन सब का क्या होगा, sum होगा, यानि आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, q net equal to sigma i qi, लिख सकते हो ऐसे आप, i यहाँ पर one से लेके infinite तक आप कह सकते हो, अना यह generalized form में मैंने लिखती है, तो जैसे example अगर मैं लूँ इसका, for example, यह जिस मैंने example ले लिया, minus 2 microcolomb, 3 microcolomb, minus 4 microcolomb, 6 microcolomb, अच्छे, micro microcolomb भी discuss करेंगे भाई, ऐसी बात नहीं है, अब आपसे पूछा जाएगी, what is the total charge on the system, तो अगर मैं यहाँ पर q net की बात करता हूँ, तो मैं क्या करूँ है, सब को जोड़ दूँगा, minus 2, minus 4, plus 3, plus 6, इन सभी charges को जोड़ दो, various location पे, अलग-अलग position पे अगर charges है, तो जो total charge होगा उस system का, वो उन सभी charges के sum के बराबर होगा, तेखें, यही आपको ध्यान रखना है, total total word समझ दिमागे बैठा लो, क्योंकि यह word आपका पीछा नहीं छोड़ने वाला है, and तक नहीं छोड़ेगा पीछा, जो भी चक्त्रम पढ़ेंगे, कोई भी कहीना कहीं total word यूज़ करना पढ़ेगा, क्योंकि total में ही बहुत सारी रहसे में ही चीज़ें चुपी हुई है, तो चलिए next जो property है बच्चों इसके अंदर, वो है quantization of charge, तो भाई पहली property क्या होगी, कि fundamental law of electrostate बोलते हैं इसको हम, यानि कि like charges repeal each other, unlike charges attract each other, plus plus minus minus एक दूसरे को दूर दूर धक्का देंगे, और minus plus एक दूसरे को attract करेंगे, और additivity of electric charge के हम बात करते हैं, total charge system का, वो क्या है, algebraic sum होता है, सभी individual charges का, जो system के अंदर, various location पे मौजूद है, तो यानि q net equal to q1 plus q2 plus q3, यानि यह आप एक है सकते हो, तो यह हमारे पर system में total charge है, और इस पर आज यह system को जो total charge है, इनको simply add कर दिया है, तो यह है अभी तक का पूरा, लेखा, चित्ता, electric charge के बारे में, चलिए, जो next property है, उसको discuss करते, जो तीसरी property बच्चो है, तीसरी property, what is the third property, this is called as the quantization, क्या कहते हैं, यह थोड़ा लंबा topic होने वाला है, quantization of charge, यानि electric charge को quantization, अच्चा, quantization आपने पहले कहीं पढ़ा है, वाड़, कहीं पढ़ा है, साइद पढ़ा हो मेरी काल से, चल नहीं पढ़ा है, तो आज पढ़ लो, so quantization of charge, इसे हम बोलते है, universal law, universal law of charge बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, universal, universal law of charge, आप यह कह सकते हो, universal law of charge आप कह सकते हैं, है क्या इसमें, अगर कोई भी अगर बोड़ी है, यानि charge, total charge, आप यह कह सकते हैं, total charge, on a body, on a body, is, integral, multiple of e, integral multiple of e, अब यह क्या है यहापे, बताया था, e is the quantum of electric charge, e क्या है यहापे, e is the quantum of electric charge, मतलब electric charge का सबसे छोटा हिस्सा, इस से छोटा कोई भी इस्सा नहीं हो सकता, और इसकी value कितनी होती है, 1.6 into 10 की power minus 19 Coulomb, ओके, यह एक चलिमें charge ही है, लेकिन सबसे छोटा charge है, smallest part हम इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, smallest part, smallest part of electric charge, क्या हो जाएगा, smallest part of electric charge, तो यानि कि जो टोटल चार्ज है, किसी भी बोडी में, वो N, E के बराबर हो जाएगा, आप ही कैसे सकते हैं, यानि कि E के integral multiple की form में exist करेगा, और N याँ में क्या है, N बच्चो integer है, क्या है integer, integer था पढ़ाई होगा ना, क्या होता यह, 0 होता है, plus minus 1, plus minus 2, plus minus 3, and so on, नहीं पढ़ा, अरे पढ़ा है नो, छटी क्लास से पढ़ते हैं और यार, क्या बात कर रहे हो, उसमें आपको सुरू में पहले integer सिखाए जाता है, कुछ number positive होते हैं, कुछ number negative होते हैं, बीच में एक neutral number होता है, जिसे 0 बोलते हैं, तो चलिए, तो Q equal to N E के मराबर होता है, यह ध्यान रखना, इसे ही हम quantization of charge बोलते हैं, दो, अब इससे कई बाते निकल के सामने आती हैं, दो बात तो मैं अभी आपके सामने रखता हूँ, सबसे पहली बात तो यह है, कि charges, जो charges हैं, charges transferred in discrete form, not continuous, यह charges जो है exist करते हैं discrete form में, आपने यह theory उसमें पढ़ा था, planks quantum के case में पढ़ा था, जब planks quantum ने बताया थे, कि जो light है, वो photon है, वो discrete form में exist करते हैं, याद ना photon वाला light वाला, जो light के जो particles होते हैं photon, वो continuous नहीं, discrete form में, packets की form में, bundles की form में exist करते हैं, ऐसे ही हम पे भी होता है बच्चों, लेकिन, यहाँ पे एक flow है, अब वो flow क्या है, flow बच्चों यह है, कि जो charges है, वो actually में continuous में नहीं, discrete में exist करते हैं, लेकिन, only microscopic level, microscopic level पर, यानि कि बहुत ही छोटे लेवल पे, बहुत ही छोटे लेवल पे, अगर आप देख रहे हो, तो आप charge की quantization को ignore नहीं कर सकते, आप यहाँ पे quantization of charge इग्नोर नहीं कर सकते, अगर आप बहुत ही microscopic level पर आप कुछीच कर रहे हो, तो मतलब आप आपके लिए, एक एक electron, यानि एक एक proton भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपून हो जाता है, बहुत ही important हो जाता है, आप इसको ignore नहीं कर सकते, यह ध्यान रखना, तो microscopic level पे आप इख रहे हो चार्जिस है, तो इसक्रिट फर्म में exist करेगा, ओके, यह ध्यान रखना, दूसरा, quantization of charge is ignored at macroscopic level, आप कुछ बच्चिये सोच रहे होंगे, macroscopic क्या होता है, macroscopic क्या होता है, बेटा, macroscopic क्या मतलब बहुत बड़े scale पे, बहुत बड़े पेमाने पे, आप electric charge को ignore नहीं कर सकते, लेकिन आप बिल्कुल small, छोटे पेमाने पे अगर आप बात कर ले हो, जैसे micro में, nanoclomb में, अगर आप बात करते हो, तो आप electric, जो quantization आप उसे ignore नहीं कर सकते, जैसे for example बात करता हूँ, nanoclomb की case में, मालनों मेरे पास, 1000 या 10 की power, 10 की power 7 nanoclomb charge है, 10 की power, minus 7, और भी कम कर ले दें, इसको, minus 6, minus 6 nanoclomb charge है, तो nanoclomb का मतलब कितना हो गया भाई, 10 की power minus 9, 1 nano का मतलब होता है 10 की power minus 9, और 1 कुलों जो होता है 6.25 into 10 की power 18 के बराबर होता है, बता हूँ अभी यह भी, तो आप देखो जाना है यहां पर, 9 में से 6 गया, 9 और 6, 15 हो गया स्वारी, और यहां पर कितना हो जोगा, 18 में से 15 हो गया, 3 बचा, 625 गुना में, 10 की power 3, यानि कि 625 0 electron, तो 6,250 electron कोई जादा बड़ी रखम नहीं है, यानि कि अगर हमारा चार्ज बिल्कुली छोटा है, इसे माइक्रो कुलोम, इसे हम बोलते हैं माइक्रो स्कॉपिक, इसे हम क्या बोलते हैं, माइक्रो स्कॉपिक, बहुत ही छोटा, हाला कि नहरो स्केल पर बहुँच गया, यह बहुत छोटा हो गया, अगर बिल्कुली छोटे पैमाने पर आप बात कर रहे हो, तो बच्चो आप इस quantization of charge को ignore नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर आप बात करते हो, macroscopic level पे, for example, 1 Coulomb charge, 1 Coulomb charge में कितने electron होंगे, guess करो, 1 Coulomb charge का मतलब हो गया, कि भाई, यही है हमारे पास, 1 Coulomb charge बराबर 6.25 into 10 की over 18 E, इसका मतलब 1 के बाद 18 0, 1 के बाद कितनी 18 0, कैसे आप बताओगे, कि भाई, कितना E निकल रहा है, यह तो आप बहुत आसा, बहुत छोटी रखम है, microscopic पे बहुत छोटी रखम होगी, लेकिन बड़े पैमाने पे, एक के बाद 18 0 होगई, तो आप इसमें कोई भी, क्या हो गया, ठीक है, या फिर जैसे 60 watt bulb हो गया, या 10 watt का bulb, आपके घर में जो 10 watt का bulb है, ठीक है, उसका जो current होगा, कितना होगा, current कुछ हो जाएगा, 1 by 22 ampere के बराबर, इसका मतलब क्या हो गया, बिच्चो, इसका मतलब हो गया, कि हर second, एक बट्टा 22 कुलोंग चार्ज, जो है, flow करेगा, 10 watt का जो bulb आपके घर में, वो हर second, 10, यानि एक बट्टा 22 कुलोंग चार्ज कैरी करता है, यानि कि transfer होते हैं, ये कह सकते हो आप, ठीक है, इतने electricity दोडने का मतलब है, इतने charges दोड रहे हैं, इतना charge का मतलब बच्चो, इतना charge हो गया, 10 की power 18E के बराबर, इतने electron ल लेकर, neglect कर सकते हैं, ignore कर सकते हैं, macroscopic पे, क्योंकि ये value बहुत बड़ी हो जाती है, it is very large value, so that's why we can easily ignore the quantization of charge at macroscopic level, क्योंकि it is a very big deal, बहुत बड़ी amount है ये, big amount है काफी जादा, तो आप, इसलिए इसको आप discrete form में ना देखके, आप इसको continuous form में आपको देखना पड़ेगा चलिए, ये तो बात हो गई यहाँ पर, इसकी, चलो, एक चीज़ और इसमें discuss करता हूँ, एक कुलॉम्ब में कितने electron होंगे, वान कुलॉम्ब बराबर कितने electron, ये कोशन है, एक कुलॉम्ब में कितने electron होंगे, यानि how much, how much e, आप कह सकते हो, e मतलब electron let कर लो, proton let कर लो, e is a quantum of electric charge, अगर माइनस e लिख रहा हूँ, तो बाई, electron हो गया, plus e is a proton हो गया, e is a quantum of charge, ये आप कह सकते हो, तो one कुलॉम्ब यानि की, equal to, आप भी देखो, हमारे पास, quantization of charge क्या, q equal to any होता है, यही तो होता है, तो one कुलॉम्ब का मतलब, n into e किसके बराबर होता है, 1.6 into 10 की पावर, minus 19 के बराबर होता है, तो बाई, n कितना आ जाएगा, 1 by 1.6 into 10 की पावर, minus 19, बाई, solve परोगे, तो 6.25 into 10 की पावर, 18 हो जाएगा, तो एक कुलॉम्ब में लगबग 6.25 into 10 की पावर, 18 e के बराबर electron होता है, तो एक कुलॉम्ब अपने आप में बहुत बड़ी unit है, यानि कि very big unit, क्या हो जाएगा, very big unit आप कह सकते हो, तो देखना आप, जितने भी capacitor होते हैं, ठीक है, तो micro-kulomb, nano-kulomb, ठीक है, या फेराड बगएर, micro-farad, nano-farad, इस तरीके से होता है, ठीक है, यानि कि, जो charges होते हैं, जनरली आप देखना, भई, micro, nano में ही, यूस किया जाता है, इतना, इतनी बड़ी unit होती है, कुलॉम्ब चार्ज में यूस करना बहुत बड़ी बात है, जो 10 watt का, जो LED bulb आपके घुरों में जलता है, ठीके न, वो भी actually में, क्या कहते हैं, एक बड़ा 22 कुलॉम्ब पर सेकेंड चार्ज को carry करता है, हर सेकेंड इतने चार्ज उसमें transfer होते हैं, तो almost इतना ही हो गया, आप गुणा कर लो चाहो तो, एक बड़ा 22 कुलॉम्ब पर सेक्स पॉइंट तो 5 इंटो में 10 की पावर 18, लग बग सॉल्ट कोले हैं, यह तो almost ब अच्छा, इसी में एक दो बाते और हैं, वो भी discuss कर लेते हैं, जैसे किसे भी body पे, foundation of charge यह भी बताता है, कि अगर हम charge को transfer करते हैं, एक body से दूसरे body पे, तो केवल E के multiple में ही, integral multiple of E की form में charge को हम transfer कर सकते हैं, इसका मतलब क्या है, यानि कि इसका मतलब बच्चो, जैसे charges can only be transferred in the integral multiple of E, अब इसका मतलब बच्चो, यह है, कि जब एक body से दूसरे body पे charge को transfer किया जाता है, यानि एक body से दूसरे body पे charge को जब भीजा जाता है, जब transfer किया जाता है, तो charges को हम केवल, charges को हम केवल, E के multiple में, यानि 2E हो गया, 3E, 4E, minus 5E, minus 6E, अच्चा, इसका मतलब क्या होता है, यह positive charge आप कह सकते हो, और यह negative charge है, ऐसे समझना है इसको, ठीक है ना, यह मैं समझे हैं कि minus में charge transfer हो रहा है, minus में नहीं हो रहा है, इसका मतलब है कि minus, यानि कि इसका मतलब क्या हो गया है, negative charge को transfer किया जा रहा है, इतना negative charge चला गया, इतना negative charge चला गया, यह जहान रखना, यह positive charge को represent कर रहा है, अच्छा, हम केमल इस तरीके से ही charge को transfer कर सकते हैं, अब आप काओ कि 1.5E मैंने charge भेजी दिया, नहीं, बाई, E से छोटा कुछ नहीं है, E सबसे छोटा हिस्सा है, यह ध्यान रखना, E से छोटा कोई भी part नहीं है, electric charge का, सबसे छोटा quantum of, quantum मतलब smallest part of electric charge E है, इस से छोटा कोई और नहीं है, यह ध्यान रखना, अब मतलब क्या है, कि भाई, आप यह नहीं कह सकते ही, E plus E by 3 charge भेज दिया, minus E by 3 charge भेज दिया, no, this is not possible, ठीक है बच्चों, तो आप ऐसे charges को कभी भी नहीं भे सकते, आपका answer हमेशा integral form में होना चाहिए, E के, कभी भी आपका answer 0.1E नहीं होगा, 0.8E नहीं होगा, यह सब गरत है, only just इस तरीके से अगर charges transfer हो रहें, तब ही सही है, यही quantization of charge का main, जो है, मतलब है, यानि quantization of charge यहीं बात कहता है, और यहीं बात यहां से proof होती है, ठीक है ना, अच्छा, quantization of charge का जो source है, वो electron ही है, जब हम दो, एक body से दूसरे body पे, जब हम charge भेजते हैं, चाहिए negative charge हो, चाहिए positive charge हो, यह धियान रखना हमेशा, कि जो negative और positive charge ही, केवल electron की deficient और excess की बजियस से होता है, मतलब अगर electron की कमी है, deficient of electron, तो हम कहते हैं, body positively charged है, अगर deficient of electron है, तो body positively charged हो जाएगी, और अगर यहाँ पे, excess, excess का मतलब जादा, excess of electron है, किसी body पर, अगर उस neutral body पे जादा electron आगे, neutral body से, तो आप कह सकते हो, क्या हो जाएगा, negatively charged हो जाएगा, तो देखें, यह होगी quantization of charge की बात, इसे हम universal law of charge क्यों बोलते हैं, अब यह भी सवाल देखो, इससे universal law of charge इसलिए बोला जाता है, क्योंकि पूरे universe का जो electric charge है, वो constant है, जी हाँ, यह पहले से ही विदी में लिखी हुई है, universe का जो total charge है, वो बच्चो constant है, यानि वो change नहीं हो सकता, यह ध्यान रखना, तो आपका मेरा, जो भी इंसान जिन्दा होता है, मर जाता है, ठीक है, या जैसे atom conserve हो जाते हैं, वैसे पूरे universe का charge भी क्या होता है, हमेशा constant होता है, अच्छा, इसको ने universal law of charge की बजाए, आप nature बोल लो, क्या बोलनो, निचर, युनिवर्सल, युनिवर्सल law of nature of charge आप बोल सकते हैं, nature of charge, आप ही कहा सकते हैं, यानि पूरे universe का जो charge होता है, वो constant होता है, यानि quantized होता है, क्या होता है, quantized होता है, पूरे universe का charge हो, quantized होता है, अच्छा, एक बात और इसमें, quark, इसके बारे में बहुत सुनाओगा आप लोग में, कि quarks, जो है, electron से भी छोटा माना जाता है, बिल्कुल माना जाता है, मैं कह सकता हूँ, अगर आप उसको अलग कर सको, तो, वरना नहीं, बेटा, quarks वो आप अलग नहीं कर सकते हैं, quark पे charge कितना होता है, plus minus 2 by 3E, और plus minus 1 by 3E, यह quark पे charge होता है, लेकिन, separate 2 by 3E, minus 2 by 3E, 1 by 3E, minus 1 by 3E, यह exist नहीं करता, भाई, यानि कि, isolated है, individual जो charge है, quark के उपर, वो exist नहीं कर सकता, यह हमेशा pair में होगा, भाई, हमेशा pair में होगा, तो, again, जो quantum of electric charge है, वो क्या है, E है, यानि कि, electron है, आप electron बोल सकते हो, कोई बात नहीं, जिशाग हो रही है, E बोलने में, तो electron बोल लो, ओके? चलिए है, नेक्स्ट जो इसके अंदर है, वो है, conservation of charge, last, इसका जो लो है, चौत्था इसके अंदर है, तीन तो चुके है, चौत्था जो इसके अंदर आता है, conservation of electric charge, जो चौत्था पार्ट है, इसमें, conservation of electric charge, electric charge, ओके, conservation आप सब रोगों ने पढ़ा हुए, law of conservation of mass, law of conservation of energy, law of conservation of momentum, यह सब चीज आप already पढ़के आ रहे हो, पढ़ते आ रहे हो, पढ़ चुके हो, ठीक है, कुछ नया नहीं है, कुछ भी नया नहीं है, क्या था, इतना तो याद होगा न, what is the law of conservation of mass, mass neither be curated nor destroyed, ना तो हम mass को उत्पन कर सकते हैं और ना हम इसका विनाश कर सकते हैं, ठीक है, ऐसे ही जो energy है, ना तो पैदा की जा सकती है, ना इसको हम खतम कर सकते हैं, ओके, ऐसे angular momentum और momentum का भी था, तो यानि की total charge before consumption और after consumption, यानि की पीने से पहले और पीने के बाद जो total charge हो, वो क्या हैगा, constant रहेगा, सिंबल सी बात है, एक glass पानी पीलो बाई, glass में पानी आपके पेट में पानी है, कोई अंतर थोड़ी ना है, चार्ज तो उतनी है, जो glass में चार्ज थे, वो या आपके पेट में चलेगे, total charge है, वो हमें से क्या रहेगा, तो यानि की जो total charge है, किसी भी isolated system का, total charge of an isolated system is conserved, किसी भी isolated system का, जो total charge है, वो क्या होता है, यानि की इसका मतलब क्या है, कि charges, neither be curated, और not destroyed, ना तो हम इसको curate कर सकते हैं, और ना इसको हम destroy कर सकते हैं, ना तो इसका उत्पन किया जा सकता है, और ना इसका विनाश किया जा सकता है, बस transfer कर सकते हैं आप एक body से दूसरे body में, apology I am my writing, देखें, हाँ, जो इसके notes वगेरा होंगे, वो आपको description में link मिल जाएगा telegram का, यानि crazy for physics, महाँ से आप download कर सकते हो, और DPP भी महाँ पर available है, जाओ और download करो DPP, और daily practice problem, आप solve कर सकते हो, काफे चीचे questions है, anxiety पूरी cover हो जाती है, उसके band जो भी extra questions है, वो भी उसके अंदर cover किये गए हैं, तो DPP solve कीजिए, और theory पढ़ो, daily करो, अधर नया session स्टार्ट हो चुका है, 11 की तरह मत करना, कि आज नहीं, exam के time में पढ़ लेंगे, तो भाई हो गया फिर, अभी से start कर दो, I know result आना बाकी है, बहुतों का आ चुका होगा, और बहुतों ने बिना सोचे समझे, study start कर दी होगी, और यहीं लोग आगी होते हैं में सा, चलिए, cat, आगे बढ़ते हैं, अच्छा, लेकिन इसका paradox में आपको गिना सकता हूं, इसका paradox है, क्या है, अगर मैं बोलू मैं charge को produce कर सकता हूं, मतलब मैं charge को key rate कर सकता हूं, बिल्कुल, और मैं charges को destroy भी कर सकता हूं, क्या कह रही हो sir, देखो, example में बात कर रहा हूं, इसे हम बोलते है, pair production, pair production एक, और एक होता है, annihilation, annihilation, और pair production, यह दो है, इसका है, इसमें क्या होता है, कि भाई, जब gamma ray, gamma ray जो होता है, जब materialize होता है, materialize का मतलब क्या होता है, जब gamma ray materialize होता है, बीटा d क्या आप कर सकते हो, जब बीटा d क्यों होता है, यह दो पार्टे, तब इसमें pair में charges बनते हैं, अब बच्चो, paradox मैं ऐसी नहीं कहा रहा हूँ, हलाकि यहाँ पे मैंने कुछ और बोला है, कि भाई, charges को ना तो हम create कर सकते हैं, ना है destroy कर सकते हैं, बट यहाँ पे तो production हो रहा है, यह यहाँ पे तो बनाया जा रहा है, यह क्या माजरा है बाई, देखो, गामा रे को जब किसी तरीके से materialize किया जाता है, तो इसमें एक electron और एक positron बनता है, इसको हम बोलते है, electron और ही हो जाएगा positron, क्या बोलेंगे इसको हम, positron, यह भी एक particle है, electron और positron, देखो, total charge, before reaction, reaction से पहले total charge क्या है, 0 पुलो, और after reaction, total charge क्या है, भाई, एक negative, एक positive, तो 0 हो गया, समझा है, paradox का मतलब क्या था है, यह कोई paradox नहीं है, paradox अलग होते लिए न, it seems like a paradox, paradox here is a metaphor, मैं metaphor यूज़ कर रहा हूँ, paradox के लिए, इस, यह तो y है, तो यानि total charge, before reaction, 0 कोलो, और after reaction, 0 कोलो, where is the charge, no charge, बच्चो, यानि के reaction से पहले और reaction के बाद, total charge 0 है, यानि pairs में, आप produce कर सकते हो, तो again, log conservation of charge के अनुषार, जो total charge है, before reaction, after reaction, same होना चाहिए, ऐसे बीटाडी के सथा क्यों और इलेक्टरॉन बन जाते है है जब बीटाडी के होता है इन म्लिटा तो प्रोटॉन और एलेक्टरॉन बन जाते हैं तो चारज यहाँ पे जीनो और आप्टर एकशन टुटल चार्ज जीनो अच्छा एक चीज और यह गामार ini क्या आप लोग ने पढ़ाता ना वो झाल रेडियेशन इस्पेक्ट्रम रेडियेशन स्पेक्ट्रम आपने पढ़ाता याद phi 11 किर्स में सैकींद चैप्टर में बहुत बड़ा एक पार यह रेडियो बेव गामा रेडियो वह गया मायक्रोवेव है यूवी रेज हो गया तो इस सब आपने seven series पड़ी तो गामा रे लास्ट ऑना तो यह कि लाइट ऑерв है और फोटोन को किस you से ग struck करुए हैं इसे यह चैंज किया जा रहा है आयरी और इस तो यह प्र değil अगर यह अगर faलो गामा रियस से लेक्ट्रोन और पॉजिट्रोन Б destac तो एलेक्ट्रोन पोजोत्रोन को जोड के गामा रे बिए बनाई जा सकती है तो एलेक्ट्रोन प्लस पोजयुट्रोन गल्स गामा रे कैम थे था तो टो टोटल ऑगार्ट religian उसल्व'. तो यह बच्चों दो एक्जामपल से और इसकी मुणेट सबसे आसान एक्जाम्पल भी आपको मैं दे सकता हूँ सबसे आसान एक्जामपल क्या है बिल्कूल इसी एक्जामपल जो आप लोग बहुत ही लॉंग टाइम से पढ़ते आ रहे हो कि दैट इस आयोनाइजेशन आफ रॉक सॉल्ट आयोनाइजेशन आफ रॉक सॉल्ट आयोनाइजेशन आफ रॉक सॉल्ट ये क्या है रॉक सॉल्ट वे पत्थर में जो पाया जाते है सोडियम क्लॉराइड हो गया अना जब इसका आयोनाइज किया जाता है एने प्लस सी एल नेगिटिव यह भी एक कंजर्वेशन आफ चार्ज का एक्जाम्पल है इसमें पोजिट्रों हो गया और यह एलेक्ट्रों हो गया है तो यहानि कि टोटल चार्ज बिफोर एंड आफ तर जी नुट्रल होता है ना एने प्लस इसन नुट्रल नुट्रल कंपाउंड होता है तो चलिए वो कवर अप हो चुकी है अब कुछ स्पाइसी टॉक की बात करते हैं देखो अगर चार्जिस रेस्ट में है तो इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा लिख देता हूं मैं सब कुछ और नोट करते रहो पैन कोफी निकाल लो भाई नोट करते रहो क्या पढ़ाय जा रहा है क्या हो रहा है यहां पर है कि अ कि अ कि इस पाइसी टॉक कि है क्या इसमें पहला जो इसके अंदर है चार्जिस अगर चार्जिस रेस्ट पे है तो केवल क्या प्रोड्यूस करेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेंगे यह हम पढ़ेंगे आगी जाके डिस्कुस करेंगे यह दूसरा चार्जिस इन मोशन बट बट अन एक्सलारेटेड नहीं कर रहा है यारी कॉंस्टेंट उनिपॉर्म मोशन आप कहा सकते हो अन एक्सलारेटेड चार्ज पार्टीकल है तो वह क्या प्रोड्यूस करेंगा इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैगनेटिक फील्ड ओनली त्यान वही हिए सम्झोख इसको तीसरा इसमें एक्सलारेटेड अचार्ज पार्टीकल आपने पड़ा है बच्चों कोई अगर चार्ज पार्टीकल एक्सलारेट होता है तो वह एलेक्ट्रो मैगनेटिक वेव प्र्डेयूस करता है यानि इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड होगा E.M.Wave के साथ E.M.Wave जिसे आख क्या बोलते हो Radiation बाई यहाँ पे No Radiation Un accelerated charge particle labeling投re नहीं करता लेकिन accelerated charge particle radiation produce करेगा यह थोड़ी से spicy talk के बारे में अब हो जगया गही अच्छा अब हम start करने जा रहे है charging of a body क्या हम बोडी को चार्ज कर सकते हैं कोई neutral body है और एक charged body है क्या इम दोनों को मिला कि दोनों जो neutral body उसको हम चार्ज कर सकते हैं जी हां बिल्कुल कर सकते हैं उसी के उपर हम discuss करने जारें तो यहाँ तीन यहाँ पर टेकनिक है हमारे पास बोड़ी को चार्ज करने की, सबसे पहला इसके अंदर है चार्जिंग बाई फ्रिक्षन यानि की टचिंग रबिंग करना चार्जिंग बाई रबिंग दूसरा कंडक्शन और तीसरा इंडक्शन है, यानि टच और विदाउट टच तो let's do it और इसको discuss करते हैं आखरी topic electric charge का उसके बाद इस topic पूरा समाप्त हो जाएगा तो चरिए टॉपिक है आपे Charging of a body तो पहला जो इसके अंदर है Charging by friction चार्जिंग बाइ प्रिक्षन है यहां पर फस्त चार्जिंग बाइ प्रिक्षन या हम इसको बोलते हैं charging by rubbing अब देखिए इसमें होता क्या है इसमें हम दो बोड़ी को आपस में रब कर देते हैं और जब दो बोड़ी पर रगड़ा जाता है अपस में तो कुछ चार्ज जो होते हैं जिस पे excess amount में electron होता है वहां से वो जिस पे जो neutral हमारे पास बोड़ी है उसके अपर charges transfer हो जाते हैं और इसमें जो electricity generate होती है उसे हम बोलते हैं Frictional electricity इसका और भी example है एक सबसे अच्छा जिससे यह पता किया गयाता है कि भाई charges negative होते है पोजिटिव होते हैं वह अंबर अंबर जानतों क्या होते हैं जब अंबर को बूल के साथ रगड़ा जाता है अंबर को रब किया जाता है बूल के साथ रब तो जो अंबर है न नेगिटिवली चार्ज हो जाता है क्या हो जाता है नेगिटिवली चार्ज हो जाता है और यह लाइट जो बॉड़ी है न आदे लाइट बॉड्य यानि बिट ऑफ पेपर के इस तरीगें जो ऑप्जीट्स है उनको यह एट्रेक्ट कर सकता है अब अंबर होता क्या है अंबर क्या आकास नंहीं तेट हुथ है नीला नीला गगन नहीं न है आ नंबर क्या मतलब होता यो एंड बहनो इट इस फोसी लाइस्ट फोसी लाइस्ट आप कह सकते हो इस्टॉन इसम्पोर सिल्ई स्टॉन बोल सकते हैं यानि जाब यह जो पेड़ का गॉंद के लडू तो सुनें होगे जो पेड़े में से गॉंद निकलता है उसी गौंत की बात कर रहा हूं, जब यह बहुत लॉंग टाइम तक रखा रह जाता है, तो यह पत्थर जैसा हो जाता है, और जब इसको बूल के साथ रगड़ोगे, तो इसमें जनरली स्पार्कलिंग, मतलब जो लाइट पेपर होते हैं, उसको यह एट्रेक्ट कर सकता है, और दूसरे एक्जांबल भाई, आपने बिल्कुल ड्राइ जो बाल है, उसे कंगा करो, और कंगे को कंगे को ले जाओ, कुछ आप क्या कहते हैं, पेपर के पास, और वो पेपर को एक्टेट करता है, आपने स्केल रगड़ा होगा बालों पे, फिर आप पेपर को आपने च को बच्चो, होता क्या है, जैसे मान लो, आपने अपने बालों में कंगा किया, ठीक है, आपने क्या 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 आपने बालों में कंगा कर लिया, जब आप बालों में कंगा करोगे, तो क्या होगा, कुछ जो चार्ज है, कुछ चार्ज इस पर से, यानि कि बालों में ट्रां लूज करदेगा क्या करेगा एलेक्ट्रोन लूज करेगा अगर लूज करेगा तो पोजिटिव ली चार्ज हो जाएगा जाएगा अब इसको आप किसी पेपर के पास लेके जाओ यह ऐसे अब दोखो क्योंकि आप फॉजितिव चार्ज हो चुका है नाँ फॉजितिव चार्ज हो चुका है तो पेपर में क्या होता है ऑलेक्ट्रों भी होता है तो यहां पर इसके समी पाज़ेगा नियर बई आ जाएगा और जो फोजितिव यहां चार्ज होंगे, यानि जितने बाई अगे ने क्रेट हो रहा है, एक तरह से इंड्यूस आप कैसकते हो, हो रहा है तो, तो यहां पर क्या होगा, कि जो इलेक्ट्रोन की वज़े से, क्योंकि यहां पर दो आपोजिट चार्जिस आगे एक positive चार्ज और एक negative चार्ज तो यह कंगा क्या करेगा इन electron को अपनी और खीचना सुरू करेगा और इसलिए आपको रगता है कि आपने कंगी को hold कर रखा है और paper जो है कंगी की तरफ attract हो रहे हैं और यही case actually में glass rod के साथ होता है इबो नाइट रॉड के साथ होता है इबो नाइट वी एक रॉड होता है इबो नाइट रॉड हो गया उसके साथ भी ऐसे होता है आपको सिल्ख पे यह जो बूल होता है उस पे इसको रब करना होता है cotton के कपड़े भी रब करके हो सकता है तो यह reason किसी भी बॉड़ी पे अगर चारज बढ़ रहे हैं या कम हो रहे हैं यानि कोई भी बॉड़ी पोजिटिव चार्ज है नेगिटिव चार्ज बन रहा है तो उसका एक ही रीजन है मातर वो है इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रोन की वज़े से कोई body चार्ज होती है यानि positively और electron की वज़े से कोई body negatively चार्ज होती है अगर कोई body positively चार्ज हो रहा है तो इसका मतलब जो body है वो electron lose कर रहा है जब body electron lose करेगा तो body पे कहरा जाएगा केबल यानि कि electron निकल गए तो इलेक्ट्रोन निकलेगा तो अब उसको क्या करना है law of conservation of charge की बात करोगे तो according to law of conservation of charge जो आप चार्ज है वो actually में total उतनी रहने चाहिए हना और यहां पर charges quantized भी होता है क्योंकि integral multiple of e की फर्म में charge निकलने है तो अपने पीछे यह holes create करके चले ज devices में holes एक तरह से positively charge होते है जो electron की जगें ले लेते हैं आप यह कह सकते हो तो यानि कोई body अगर electron lose कर रहा है तो positively charge body बन जाएगा और अगर कोई body electron ले रहा है गेन कर रहा है तो वो क्या हो जाएगा negatively charge body बन जाएगी कि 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 अच्छा अब इन समय आप एक सवाल यह पूछ सकते हो अच्छा इसमें एक चीज और है आपने पत्थरों को मारा होका जिस रोडियों अगर रहते रोडियों को आपने दिखा होगा जिब रोडी को रोडी मारी जाती है तो उसमें भी sparkling निकलती है कि यहां पर यहां पर जो जो electricity जनरेट होती है बच्चो उसे हम बोलते हैं frictional electricity यानि रब करने से घरसन करने से जो electricity जनरेट हो रही है उसे हम frictional electricity बोलेंगे तो भाई charging भाई friction में कि अधर दो बोडी को रगड़ा जाता है तो एक बोडी है उसके अंदर या बैट्री के लगाए बिना उसके अंदर जो electricity पैदा होती है उसे हम क्या बोलते है प्रिक्शनल electricity बोलते हैं अब बच्चो एक चीज और यहां पर सवाल आप पूर सकते हूं कि जब एक बॉडी से दूसरे बॉडी पर Shark transfer होते हैं यानि इन डा charging by friction या conduction जब चार्ज ट्रांसफर होते हैं तो क्या Mass में भी change आता है क्या Mass भी alter होता है बोडी का Mass of body change होगा क्या यह सवाल है जब एकleo contract से दुसरे ट्रांसपर हो रहा है हाना इलेक्ट्रोन ट्रांसपर हो रहा है इलेक्ट्रोन का खुद का एक अपना मास होता है डेफिनेट मास होता है इलेक्ट्रोन का भी एक डेफिनेट मास है कितना होता है 9.11 इंटू 10 की पावर माइनस 31 कीजी एक इलेक्ट्रोन पे इतना मास होता है तो जो positively charged body है वो क्या कर रहा है वो mass भी lose कर रहा है यानि positively charge body mass भी खो रहा है और जो negatively charged body हो क्या कर रहा है mass को gain कर रहा है लेकिन भाई power देखलो कितनी है minus 31 kg minus बाई एक ग्राम तो पता ही निए चलता है minus में क्या पता करोगे है ना कुछ नहीं पता चलने वाला है इसमें तो बहु जा सकते हैं नेगलीजीबल मास ही ट्रांसफर होगा चलिए एक्जामबल इसके मैं आपको दे दिये चार्जिंग बाइफ्रिक्शन का जो दूसरा मेथड है इसके इंदर बच्चों जो दूसरा मेथड है वह है दूसरा मेथड है चार्ज बाइफ और यानि कि चार्जिंग बाइफ्रिक्शन यानि कि चार्जिंग बाइफ तचिंग आप बोल सकते हूं या कॉन्टेक्टिंग कि देखो इसमें क्या होता है कंडक्शन से आपको समझ में आ रहे हैं कि भाई दो हमारे पास दो तरह के दो तरह के ऑब्जेक्ट्स होते हैं अगर हम देखे तो एक इंसुलेटर और एक कंड़क्टर तो इंसुलेटर क्या होते हैं जो जैनली इलेक्टर सिटी जो है अपने में से पास नहीं होने देते हैं सिंपल सी बात है कि उसमें फिरी लेक्टोन नहीं होते हैं कंड़क्टर क्या होते हैं जिसमें फिरी लेक्टोन होते हैं और जो सैमी कंड़क्टर क्या होते हैं जो जनली इंसुलेटर और कंड़क्टर की बीच में बीएव करते हैं उसम सैमी कंड़क्टर बोल देते हैं डॉपिंग वगेरा से जैसे जो यहां पर जो टेट्रा वैलि है और से प्रेदिया गेसे और कंडे मेटल इस तो यहां पर जो कंडेक्ट्ट्ट्रos Kenya हुं हम बात करने हम बात कर रहे हैं नूट्रों है उसकी हम बात कर रहे हैं तो मानलों मेरे पास कोई वे एक Neutral है यह क्या है Neutral Mattel और मैंने इसको जौड दिया एक Insulated Stand से यह क्या है Insolated Stand है अच्चा काम क्या होता है hill इसका काम होता है charge को Prevent करना क्या करता यह प्रिवेंट इस चार्ज, तो अर्थिंग, यह अर्थिंग में चार्ज को नहीं जाने देता है, चार्ज को प्रिवेंट करता है, इंसुलेटर का काम ही होता है, अच्छा, आप अपने बॉडी के अंदर हाई बोल्टेज करेंट पैदा कर सकते हैं, 220 वोल्ट तक, 1100 वोल्ट तक, कैसे, आपको क्या करना है, लाइफ वायर को पकड़ लेना है, लाइफ वायर जानते हैं जिसमें एक बिजली दोड़ रही है, और लटक जाने हवा में, या किसी रबड के शूज पैन लेना, या रबड की कोई स्टैंड हो, उस पे खड़े हो जाना, आपके बॉडी से 1100, 1200, 1220 वोल्ट क करेंट दोड़ रहा होगा, लेकिन आपको कुछ नहीं होने वाला, क्यों होने वाला है, क्योंकि चार्जिंग के लिए, जब, क्योंकि आप दो, जो यहाँ पर electricity है न, इसका जो कारण है न, वो flow of electron है, जो electron energy ले जा रहा है, उसकी वज़े से है, अब वो electron आपके बॉडी के अंदर जा रहे हैं, लेकिन आपके बॉडी के अंदर जो electron जा रहे हैं, उसको कहीं और जाने का रास्ता ही नहीं मिल रहे हैं, तो potential क्या आपके पूरे body पर same है, मतलब जीरो आप यह कहा सकते हो कि, आप potential difference ही नहीं है, कहीं पर भी, तो वहीं जो potential आ रहा है, उतना ही है, अर्थिंग आप लिख सकते हो, यानि अर्थ में जाने से charge को क्या करेगा, प्रिवेंट करेगा, अब हमने क्या क्या यह neutral है, क्या यह neutral है, इसमें कोई भी charge नहीं है, हमने क्या क्या, एक negatively charged body, इसके contact मिले के आगे, यहाप हमने क्या कर दिया है, इसको touch कर दिया है, contact मिले के आगे, और यह कोई भी एक ebonite या glass road हो सकती है, और इसमें क्या है negative charge है, कैसा है बच्चो negative charge, अब यह charge जो है, क्या होगा, यह charge यहाँ से इसमें transfer होना शुरू हो जाएगा, ऐसे करके, और कब तक transfer होगा, जब तक यह equilibrium में नहीं आ जाता है, जब तक equilibrium attend नहीं हो जाती, तब तक यह charge transfer होगा, equilibrium, अब क्या करेंगे, इस glass road को आप remove कर दो, इसको remove करोगे, तो यहाँ पर जो metal है, यह negatively charge हो जाएगा, और जो आपर charges दिख रहे हैं आपको, यह uniformly distribute हो जाएगा, यह uniformly इस तरहीं से distribute हो जाएगा, तो यानि यह हमार पास charge by conduction, तो दूसरा method है, जिसमें क्या क है, actual में touch कराया जाता है, दो bodies को, तो इसमें क्या होगा, जो charges होगा, जिस पर access electron है, कुछ electron उसमें चले जाएगे, metal sphere में, और कब तक जाएगा, जब तक ही charges जो है, equilibrium state में नहीं आ जाते हैं, यह दोनों पर charges जब तक बराबर नहीं हो जाता, तब तक electron यहाँ पर transfer होगा, उ rubber की stand आभी कह सकते हो, तो rubber की stand क्या करेगी, चनली, अर्थ में charge को जाने से रोकेगा, तो charge वहीं पर रहेंगे, जहाँ पर होगा, क्योंकि insulator में electron flow नहीं करते हैं, अचा, तीसरा method जो है, charge, charging by induction, charging by induction, charging by induction, इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम touch नहीं करते हैं, without touch यह है, without touch feeling लेके आइंगे सकनते हैं, without, without touch होता है, इसमें क्या होगा बच्चों, इसमें हम देखते हैं कि माहलों मेरे पास कोई metal sphere है, कोई भी एक metal sphere है, और यह आज़िए, आगी insulated ball, क्या आ गया, insulated, insulated stand, ball, ball कर रहो है, insulated stand हो जाई है, ठीक है बच्चों, अब क्या होगा यहां पर, हम क्या करेंगे, एक ebonite road या कोई ऐसे, जो negative charge road है, इसके मिल्कुल समीप ले क्या जाएंगे, ऐसे करके, अब देखो, आपको पता है, कि भाई metal sphere है, तो इसके अंदर free electron होगा, अब यह electron है, यह भी तो electron ही एक तरह से, अब जो यहां पर free electron होगा, इस nearby face पे, जिस road के बिल्कुल सामने है, बिल्कुल जो पास वाला face है, तो यहां की जो electron होगा, क्या कहा चले जाएंगे, दूसरी side चले जाएंगे, ओके, और यहां पर जो positive है, charge, वो यहां पर induce हो जाएगा, induction का मतलब ही क्या हो गया, induce कराना, क्या कराना, induce होना, induce, यानि उत्पन करवाना है, यहां पर हम charge को उत्पन करा रहें, induce करवारें, तो देखे, पहले क्या क्या है, एक neutral body, metal sphere है, उसके पास एक negatively charged rod लेके आएंगे, अब ही जो negatively charged rod है, देखे, यह इसके जो nearby face है, इस metal sphere के, व because of electron repulsion, भाई, दो negative charge अगर contact में आते हैं, तो वो क्या करते हैं, repel करते हैं, तो जो भी इसके अंदर, अब जो electron वहाँ जाएगा, उत्रहें, यहां पर positive charge, create हो जाएगा, अब क्या करेंगे, इसको हटाना नहीं है, अब यहां पर यह वाला जो हिस्सा है, इसको हम क्या कर दे अर्थिंग कर देंगे, क्या करेंगे, अर्थिंग कर देंगे, जब अर्थिंग करोगे तो यह सारा electron क्या होगा, इस अर्थिंग के अंदर चला जाएगा, अर्थ में चला जाएगा, उसके बाद इसको हटा दो बच्चो, इसको हटा ओगे, तो क्या हो जाएगा, इसको हट जाने के बाग यह जो positive charge है पूरे sphere पे uniformly distribute हो जाएगा और इस तरीके से हम charge by induction से किसी भी metal sphere को हम क्या कर सकते है चार्ज कर सकते है पॉजिटिव चार्ज कर सकते है नेगिटिव चार्ज भी कर सकते है अच्छा नेगिटिव चार्ज कैसे करोगे यह तो only single वाला हो गया विदाउट टच आप किसी बॉडि में नेगिटिव चार्ज कैसे produce कर सकते हैं देखे कुछ नहीं करना है बच्चो इसी को ले लेता हूं मैं हम क्या करेंगे इसके पास एक अनादर मेटल इसके लेके आजेगे यहां पे दो conduction induction दोनों है वो टच करा देंगे एक अनादर मेटल लेकर आजेगे और टच करा देंगे अब यह जो इलेक्ट्रोन को क्या हो जाएगा इसमें ट्रंसपर हो जाएगा तो तो यहां पर यह वाला इसके अंदर ट्रांसपर हो जाएगा इस तरीकेशे फिर इन धोना मेटल्स को आटा दॉँए पोजिटिव चार्ज हो जाएगा यहां पर पूरा का पूरा और यह वाला नेगिटिव चार्ज जाएगा पस ऐसे कर दो यानि कि अनादर जो उन्चार्ज मेटल इसके इसको टच करा दो यहां पर टचिंग करानी पड़ेगे आपको तो जो भी इलेक्टिन सारे इसके इंदर चला जाएगा और दोनों स्टेंड को अटा दो तो यह क्या हो जाएगा चार्जिंग बाइ इंडक्शन साब नेगिटिव और पोजिटिव चार्ज दोनों किरेट कर सकते हैं तो देखिए यह तो हो गई बात इलेक्ट्रिक चार्ज और इसकी प्रोपर्टीज की इसके बाद बचा क्या कुछ नुमेरिकल रह गए हैं वो डिसकस कर लेते हैं फड़ाफट़ इसे नोमेरिकल टाइम नाउ अब आम करने जा रहें नोमेरिकल्स कुछ नोमेरिकल्स हैं कॉंटेशन अब चार्ज हो गया ट्रांसर अब चार्ज पर बेस्ट तो पहला नुमेरिकल यह वैसे बात नहीं है कोई अलग नहीं करा रहा हर second इतने electron ट्रांसफर किये जा रहे हैं अब यहां बोले एक कुलोंग चार्ज को ट्रांसफर करने में कितना समय लग जाएगा यारि how much time is required to get total charge of one कुलोंग on the other body कितना समय लगेगा यह हमें निकालना है आपको क्या लगता है कितने साल लगने चाहिए कितने दिन लगने चाहिए कितने घंटे कितने सेकेंड लगने चाहिए बच्चों बहुत बड़ी बात बहुत बड़ी एक कुलोंग चार्जी को ट्रांसफर करने में इतना बड़ा साल आने वाला है इसका कि आप चौक जाओगी कि भाई ऐसा भी कुछ हो सकते एक कुलोंग कि वन कितनी बड़ी quantity है, देखे, electron कितना transfer हो रहा है, 10 की power 9E per second, यह हर second transfer हो रहा है, इतना electron, हर second जा रहा है, अब 8 कुलोम चार्ज के हम बात कर रहे है, 1 कुलोम चार्ज का मतलब कितना हो गया, 6.25 into 10 की power 18E के बराबर होता है, इतना ही तो होता है न, क्या करना है, इन दोनों को divide कर दो, तो जो time यहाँ पर आ जाएगा बच्चो, 6.25 into 10 की power 18E upon 10 की power 9E, परती second है न, यह second आ जाएगा, बाई, E per second है, कुछ नहीं किया बच्चो मैंने, इन दोनों को divide कर दिया है, कुछ नहीं किया इतना खास, इन दोनों को मैंने divide कर दिया है बस, तो देखिए, क्या हो जाएगा, solve करोगे इसको, तो बच्चो 6.25 into 10 की power 18E, इतना second लग जाएगा, अगर आप इसको hour में change करने के लिए, क्या करना होता है में, hour में change करने के लिए 3600 से divide करते हैं, एक second बराबर, एक second बराबर, एक बट्टा 3600 hour, इतना घंटा हो गया, एक घंटे को अगर आप दिन में convert करते हो, तो 24 से divide करोगे, हाँ ना, क्योंकि एक दिन बराबर 24 घंटे, ये दिन हो गया, और अगर इसको आप, दिन है ना, अब दिन से आपको साल में change करना है, तो साल में change करने के लिए, आपको 365 से divide करना परे, अब भाई इसको solve कर लो, इतने years हो गए, इतना year, इसको solve कर गए बच्चे तो 198 years के आसपास आजाएगा, ये लगबग कितना आजाएगा, 190 years, 198 years, बाई calculation कर ले न खुर, ये मैंने कराएगा, calculation आपके पास है, आप देखो कैसे calculate करना है, मैं करूँगा तो पिल्कुल roughly करूँगा, ठीक आप पादल हो जाओगा मेरी calculation देखके तो, अलगी calculation मिलेगी, खेर, तो लगबग 198 साल लग जाएगे, एक कुलॉंग चार्ज को एक बाडी से दूसरे बाडी पर ट्रांसफर करने में, 198 साल, 198 येर ओल्ड, साल, येर्स लग जाएगे, चलिए, एक तो ये सवाल है, अगला सवाल देखते हैं, तो अगला सवाल देखे, बच्चों गौहरते हैं, ये आपके सामने दिख रहा है, सवाल ये है, अपॉलिथीन पीस रब्ड विद वूल इस पाउंड तो हैब नेगिटिव चार्ज औफ 3 इंटो 10 की पाउर माइनस 7 कुलॉंग, एस्तिमेट नंबर ओफ एलेक्ट्रोंस ट्रांसफर्ड फ्रॉम विच्च तो विच्च एंड उसके बाद इस देर एनी ट्रांसफर आफ मास, इट्स 3.2 इस देर एनी ट्रांसफर आफ मास ये भी सवाल इसमें पुछा गया है, अब देखिए, पहले तो इस सवाल को उठाते हैं, पॉलिटीन पीस को रब किया जा रहा है, किस से बूल से, ये ध्यान रुखो, पहले रब किया जा रहा है, यानि कि एक तरह से चार्जिंग बाई फ्रिक्शन हो गया, उसके बाद यहां पे, अब पॉलिटीन पे जो चार की पावर माइनस 7 को लो, इतना नेगिटीफ चार्ज यांपे क्या हो रहे है, एक क्वाइर हो रहा है, सवाल क्या पूछा गया है, कि कितने इलेक्ट्रोन ट्रांसफर हुए, और किस से किस पर आए, यानि कि बाई, ये पूछा है कि, बूल से इलेक्ट्रोन पीस पे आया, या polythene piece से electron wool पे गए यानि किस से किस पर electron transfer हुआ सवाल यह है तो बच्चों देखिए सिंपल सी बाद यह किस पर आया है चार्ज यह polythene piece पर चार्ज आ रहा है किस पर आ रहा है polythene piece पर तो यानि कहां से electron आ रहा है बाई electron wool से कपड़े से polythene पर आया है तो electron transfer transferred from wool to polythene piece अब ऐसा क्यों हो गया बताया था ना याद है कि जो electron acquire करता है वो negatively charged body बन जाता है और जो loose करता है positively charged body बन जाता है तो यानि wool से electron polythene पर गए है simple सी बात है हमें क्या निकालना है number of electron निकालना है कि इतने में कितने electron transfer हुए होंगे बड़ा simple सा सवाल है यह तो यानि जो number of electron हो जाएगा क्या करना है आपको divide करना है quantization of charge apply कर लो आपके q equal to any होता है और अबाल पास q कितने है minus 3.2 minus 8 दो 3.2 into 10 की power minus 7 n into 1.6 into 10 की power minus 19 यही तो होता है ने e की value बाई n निकालना है 16 दूनी क्या होता है 32 होता है minus 7 plus में 19 कितना हो गया उननेश में से साथ गया हमारा बचे का कितना 12 तो 2 गुना में 10 की power 12 electron transfer हो चुके हैं अच्छा B part क्या यहां पे mass का भी transfer है बिल्कुल है जब electron transfer हो रहा है तो mass भी जाएगा और कितना mass transfer हो वो भी निकालना है तो yes और जो यहां पे mass आ जाएगा mass जो transfer mass जो यहां पे हो जाएगा तो इंटो में 10 की power 12 इसी को बच्चों क्या करोगे जो electron का mass होता है उससे गुड़ा कर लोगे 9.11 इंटो 10 की power minus 31 इंटो कर लो दो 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 निम 18 गुना में 10 की घाथ 11 में से दो गया तो 9 बचा दो में से एक गया तो चला बच्चों अगला सवाल करते हैं यह सवाल बड़ा दिल्चस्प है थोड़ा सा इसमें केमिस्टी है हाउ मच पोजिटीव और नेगिटीव चार्ज इन अ कप ऑफ 250 एमल वाटर अच्छा मैंने आप एक क्वांटिटी आपको दे दिया है एंसाइटी में इसमें क्वांटिटी नहीं जीवन है तो अब 200-200 कुछ भी लेके सॉल्व कर सकते हो अगर कुछ नहीं दे रखा है तो हाला कि मैंने आप लिख दिया 250 एमल पानी में कितना कितना यहां पे क्या कहते हैं पोजिटीव और नेगिटीव चार्ज होगा कि अब पच्चों इसे ट्रीं ग्राम ही समझ के चलो एमैल मत समझो इसे अ 2-5 पच्चास ग्राम ही होता है इक्यूविलेंट कि आई निकालेंगे कैसे माश आफ डॉनर गीवन ह्यं मारे पास 250 ग्र मोच्चै था इसए निदोंगे सु 20aggi तो निकालेंगे कैसे औला पहले आप यहां से निकालोगे number of water molecules, total water molecules कितने हैं, यह तो निकालोगे नहीं पहले, पहले इसे हम निकालेगे total water molecules, molar mass क्या होता है water का, 18 ग्राम पर मोल होता है, अठार ग्राम पर मोल होता है, तो यानि कि यहां पर जो N होता है, आपने formula पढ़ाता है, N by N A equal to small M by capital M, यहीं क्या है number of water molecules, number of water molecules, तो यहां पर किसके बराबर हो जाएगा, by given mass 250 upon 18 molar mass, अवगा गया तो नमबर 6.022 into 10 की पावर, 23, 6.022 into 10 की पावर, 23, कट रहा है, तो 6 तिया 18, almost में खाटते हैं, और 3, 8, 24, बचा कितना है यहां पर, 1, 0, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3, 9, यानि 8.333 into 10 की पावर कितना, 24 molecules, चलिए, तो इतने molecules हो गए, जादा नहीं हो गई है, बहुत जाद हो गया, कोई बात नहीं है, आगे, अब बच्चों देखो, molecules में, जो water molecules होता है, इसमें total कितने electron है, जो total electron होगा इसके अंदर, उद्दास होंगे, कैसे, बाई, दो तो hydrogen में हो गया, और 8 तो oxygen में हो गया, दो electron hydrogen में हो गया, और 8 electron oxygen में हो गया, तो total इसमें 10 electron होगे, गड़िस समझा रही है इसकी, बाई, H2O formula है न, formula क्या है, H2O, तो 2 hydrogen, 1 oxygen, total 10 electron होगे, यानि कि जितने electron होगे, उतने proton भी होगे, यह बात है कि नहीं, अगर मैं इसको 10 से इंटू कर दूँ, अगर मैं इसको 10 से इंटू कर देता हूँ, तो यानि कि हमारे पास जो number of electron हो जाएंगी, टोटल, बच्चो, 8.333 into 10 की power 24 into 10, बाई, एक molecule में 10 electron है, तो इतने molecules में कितने electron हो जाएंगी, टोटल, इतने electron के बराबर हो जाएंगी, तो टोटल चार्ज कितरा हो गया, जो टोटल चार्ज हो जाएगा, कौनसा हो जाएगा, नेगिटीव और पोजिटीव, दोनों चार्ज, जाए पोजिटीव जाए नेगिटीव हो, इसके बराबर हो गया, यानि कि इसको इंटु करोगे, 8.333 into 10 की power 24 into में, अच्चा, 10 जब इसको इंटु करोगे तो पावर एक बढ़ जाएगी, वन इलेक्टोन होता है, 1.6 into 10 की power माइनस 19 के बराब, अब इसको आप कर लो, multiply, तो multiply कहरेंगे तो कितना हो जाएगा, अल्मोस्ट आप है कहा सकते हो, 16, 48, 4, 48, 4, 52, 5, 48, 5, कितना हो जाएगा, 53 और 5, और इसके बाद यहाँ पे 16, 28 होता है, 128, हाना, 128, और 128, जमा में 5, कितना हो गया, 100, कुछ, 128, जमा में 5, कितना हो जाएगा, कुछ 133 के आसपास हो जाएगा, लगबग इतना ही आएगा, और 10 की पावर 25 में से 19 गया, तो भाई 6 बचा, तो कितना हो गया, लगबग इतना हो जाएगा, और नेगिटिव चार्ज होगा, वन कप आफ वाटर में, यानि एक कप पानी में, एक कप में जो पानी है, जो यहाँ पे, उसमें लगबग इतने नेगिटिव और पोजिटिव चार्ज होंगे, इतने सवाल है बच्चो कुछ नहीं करना है, पहले आपको थोड़ी केमिस्टी यूज करनी है, नमबर ओफ मोल्स कॉंसेट्ट लगाने है, इसके अंदर आगा गैडर नमबर निकाल लिया, उसके बाद टोटल लेक्टोन, नमबर ओफ लेक्टोन बराबर हो जाते हैं, स्वाल कर सवाल हो गया, यह वाला कोशिन देखो, calculate charge carried by 12.5 into 10 की पावर 8 electrons, तो बड़ा सिंपल सवाल है बच्चो, यानि कि टोटल जो आपे 12.5 into 10 की पावर 8 e के बराबर है, तो टोटल चार्ज निकालना है, तो क्या करना है, इलेक्टोन की वेलू यहां रखता हूं, 12.5 into 10 की पावर 8 और 1.6 into 10 की पावर माइनस 19 कुलोम, इसको कर लो, आप multiply, तो multiply करने के लिए यहां पे 10 लिख लो, और यहां 10 लिख लो, बड़ा सिंपल गड़ी ते बता रहा हूं, 10-10 कितना हो गया, 100 हो गया, हाना, 25, 5, 125, 25, 400, चार से काट हो गया, 4, 16, चार पंजी कितना हो गया, 20 हो ग तुमें 10 की पावर माइनस 10 कुलोम, कौन सा option दिख रहा है, B option, B option इसका ठीक है, तो बड़ा दिल्चस्प सवाल है, how many electron would have to remove from copper penny, copper penny का मतलब, copper का सिक्का, छोटा सा, to leave it with a positive charge of 10 की पावर माइनस 7 कुलोम, हाई, डिवाइड हैंड, डिवाइड का रूल है, सिंपल सी बात है, कोई ज़्यादा टफ सवाल नहीं हो, चार्ज कितना है यापर, चार्ज है माइनस 7 कुलोम, चार्ज कितना है, माइनस 7 कुलोम, इतना चार्ज रिमूफ करने के ये, पोजिटिव चार्ज रखना है में, ये, हाउ मैनी एलेक्ट्रोन्स वोड हैव तो रिमूफ, कितने एलेक्ट्रोन निकालने पड़ेंगे, वन कुलोम का मतलब कितना हो गया, वन कुलोम का मतलब 6.25 इंटू 10 की पावर माइनस 19, है ना, इतना ही तो होता है, स्वरी, 18, वन कुलोम कितना होता है, 6.25 इंटू 10 की पावर, 18, यानी 6.25 इंटू 10 की पावर, 11, इतने इलेक्ट्रोन्स को हमें क्या करना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा, कौन सा ओप्शन दिख रहा है आपको इसमें, पहला ओप्शन ठीक है बच्चो, तो अंगला सवाल बच्च होता है, चार्ज ऑन अलफा पार्टिकल 2E होता है, गीवन है, चार्ज ऑन प्रोटोन इस 1.6 इंटू 10 की पावर, 19 क्लोम, और चार ऑप्शन ही आपके पास, दो ऑप्शन नेगिटिव, दो ऑप्शन पोजिटिव है, है ना, सिमिलर में, तो देखिए, 2E का मतलब कितना हो होता है, 1E कितना होता है, 1.6 इंटू में, 10 की पावर, माइनस 19, हाना, अब अलफा पार्टिकल है, तो भाई, चार्ज जिस पर क्या पोजिटिव चार्ज है, तो यानि प्रोटोन की बात चल दी है, सिंबल सी बात ही, प्रोटोन होता है, बच्चो यहां रखना हो, ठीक है, झाल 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 चले एक सवाल यह है बच्चो सामने, calculate the charge on 5626 iron nucleus given charge on a proton is 1.6 into 10 की पाव माइनस 19 क्लो, देखो बच्चो, यहां क्या कुछ है, charge on nucleus पूछा है, यह ध्यान रखना, charge on nucleus, और nucleus में क्या होता है, proton होता है, है ना, तो भाई, positive charge निकालना है, तो देखे, यहां पे जो charge में given है, एक तर 20 पाव माइनस 19 कुलोंब के बराबर है, तो nucleus में charge कितना होगा, दो भाई, nucleus है, इसमें कितने proton होगे, 26, आपने पढ़ा होगा, यहां पे mass number होता है, और यहां पे atomic number होता है, यही actually में number of proton, number of electron होता है, है ना, element representation आपने पढ़ा होगा, तो यहां पी क्या हो जाएगा, बच् 26 है, हाना, तो यह 26 proton और एक proton पे charge कितना होता है, E के बराबर होता है, एक proton पे charge E होगा, तो यहां यह कितना होगा, 26 into में 1.6 into 10 की पावर माइनस 19, इसको आप multiply कर लो, आप 16, 99, 16, 32, 99, कितना होगे, 41, यानि 41.6 into 10 की पावर माइनस 19 कुलॉम, और 4.16 into 10 की पावर माइनस 18 कुलॉम के आसपास इसका अंसर आएका, तो बच्चों, यह तो होगे numericals, यानि कि quantization of charge पे based, और जो हमने friction पे, और charging by friction पे, जो based, कुछ सवाल तेकार, हमने अच बना लिये हैं, दो, इसकी DPP है, यह DPP1 के सारे सवाल है, DPP1 आपको, उसका जो link है, description box में मिल जाएगा, टेलिग्राम पे जाके, Crazy for Physics से उस channel को subscribe कर लेना, member बन जाना, और वहाँ पे आपको सारी updates, videos related, और क्या करते, DPP से related, notes से related, सब कुछ मिल जाएगे, सो बने रहे हैं, जोडे रहे हैं, and see you in the next video with Coulomb's force, Coulomb's low, electric force, और इस पे बेस्ट, बहुत सारे numericals, Tata, Bye!